आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी विंटर स्पेशल रेसिपी sarson ka saag। Mostly लोग इसे नहीं बनाते क्योंकि उन्हें लगता है कि सरसों का साग बनाना बहुत ही मुश्किल है, पर इसे बनाना कोई मुश्किल नहीं है। बहुत ही आसान तरीके से आज बनाएंगे हम sarson ka saag। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी होता है। Veg Zaika में आप सबका स्वागत है। साग बनाने के लिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ ये एक Bunch सरसों का, जो वज़न में 500 ग्राम है। बहुत ही बढ़िया हरे हरे पत्तों वाली सरसों है ये। पहले हमें इसे अच्छी तरह से साफ़ कर लेना है, यानी कि इनमें जो ख़राब पत्ते हैं ना उन्हें तोड़कर अलग कर लेना है। और अब ये जो डंठल है ना, जिन्हें हम पंजाबी में गंदल कहते हैं, इन्हें भी तोड़कर छील लेना है। इनके ऊपर रेशे होते हैं ना, इन्हें छील कर अलग कर देना है और इन डंठलों का साग बनाने में इस्तेमाल करना है। इनका टेस्ट साग में बहुत ही अच्छा आता है। और अब सारे डंठल और ख़राब पत्ते तोड़ने के बाद जो बाकी पत्ते और बची हुई डंठल होती है ना, उन्हें भी हमें पूरा छीलना है। नहीं तो क्या होता है कि साग खाते समय इसके रेशे मुंह में आते हैं। तभी तो कहते हैं ना कि साग बनाने में बहुत मेहनत लगती है, क्योंकि एक एक पत्ते को अच्छी तरह से छीलना होता है, फिर काटना होता है, फिर साग बनाना होता है। और अब यहाँ पर मैंने सारे पत्तों को छील कर अच्छी तरह से साफ करके काटने के लिए तैयार कर लिया है और डंठलों को भी अच्छी तरह से छील लिया है। अब इसे हम छोटा-छोटा काट लेंगे। वैसे आज मैं साग कुकर में बनाने वाली हूँ, इसलिए थोड़ा सा बड़ा मोटा भी काट सकते हैं क्योंकि कुकर में बराबर पक जाता है। और अगर बिना प्रेशर के खुला बनाना है तो हमें इसे एक सा बारीक बारीक काटना होगा। और अगर साग क्वांटिटी में ज़्यादा है ना तो इसे हम साग काटने वाली मशीन से भी काट सकते हैं, बहुत ही अच्छा कट जाता है बारीक बारीक। और अब इन डंठलों को भी छोटा छोटा काट लेंगे। और अब सरसों में मिलाने के लिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ पालक का एक Bunch, जो वज़न में 500 ग्राम है। और अब पालक के भी पत्ते पत्ते तोड़कर अलग कर लेंगे सरसों में मिलाने के लिए। और फिर पत्ते तोड़कर इसे भी रफली काट लेना है और काट कर मैं इसे सरसों के साथ ही रख रही हूँ। और अब देखिए पालक और सरसों के साथ मिलाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है एक Bunch बाथू, जो वजन में करीब तीन सौ साढ़े तीन सौ ग्राम है। बाथू बहुत ही गुणकारी होता है। सर्दी बढ़ने के साथ साथ ये मार्केट में मिलना शुरू हो जाता है। इसके भी पत्ते पत्ते तोड़कर अलग कर लेंगे और जो सॉफ्ट वाली डंडियाँ हैं ना उन्हें साथ में ही रहने देंगे। और पत्ते अलग करने के बाद इसे भी रफली काट लेना है। इसमें मिट्टी और रेत बहुत ज़्यादा होती है तो इसे बहुत ही अच्छी तरह से हमें धोना चाहिए। और अब मैं यहाँ पर ले रही हूँ एक मुट्ठी भर मेथी। मेथी की क्वांटिटी साग में बहुत ही कम रखेंगे, वरना साग में थोड़ी सी कड़वाहट आ जाएगी। और अब मेथी की हार्ड हार्ड डंडियाँ मैंने तोड़कर अलग कर दी हैं और सॉफ्ट वाली साथ में ही रहने दी हैं। और फिर उसके बाद मेथी को रफली काट लिया है। और अब यहाँ पर देखिए मैंने सारी हरी पत्तेदार सब्जियों को काट कर रख लिया है। कभी तो मैं इन्हें पहले धोकर फिर काटती हूँ और कभी काटने के बाद धो लेती हूँ। तो आज मैंने इन्हें काटने के बाद धोया है। और अगर आप काटने से पहले धोएंगे ना तो धोकर इन्हें पहले थोड़ा सा सुखाना पड़ेगा ताकि पत्तों में से पानी निचड़ जाए और फिर ही इसकी अच्छे से कटिंग हो पाएगी। आज हम साग को कुकर में पकाएंगे। वैसे तो इसका जो ऑथेंटिक तरीका है ना बनाने का, इसे खुली हांडी में बनाया जाता है, पर कुकर में थोड़ी जल्दी बन जाता है।
सबसे पहले कुकर में एक गिलास पानी डालना है। आज मैंने साग को काटने के बाद धोया है ना, इसलिए एक गिलास पानी लिया है। और अगर साग को पहले धोएंगे फिर काटेंगे तो पानी थोड़ा ज़्यादा लेना पड़ेगा। पानी डालने से साग पकते हुए बर्तन के तले में नीचे नहीं लगेगा। वैसे तो हरी पत्तेदार सब्जियों में काफ़ी पानी रिलीज़ होता है, पर फिर भी हमें बर्तन में पानी ज़रूर डालना चाहिए। साग में सरसों, पालक, बाथू और मेथी के रेशे को ध्यान में रखेंगे ना तो एकदम बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा पंजाबी सरसों के साग का, बहुत ही बढ़िया। अब यहाँ पर मैंने ना पहले आधा साग कुकर में ऐड किया है और फिर इसमें ऐड कर रही हूँ ये कटा हुआ एक छोटा प्याज, चार पांच कटी हुई हरी मिर्ची, एक टीस्पून कटा हुआ अदरक और एक टेबलस्पून भरकर बारीक कटा हुआ लहसुन। इसमें मिर्ची की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर लीजिए। और पकते हुए साग में लहसुन ज़्यादा और अदरक की क्वांटिटी थोड़ी सी कम ही रखेंगे। प्याज अदरक का हम बाद में तड़का तो लगाएंगे ही, पर इन्हें पकते हुए साग में ज़रूर डालना चाहिए। इनका फ्लेवर साग में बहुत ही अच्छा आता है और साग बहुत ही टेस्टी बनता है। और अब मैंने इसमें ऐड किया है एक टीस्पून नमक। और अब देखिए ये खौलना शुरू हो गया है, तो अब ये धीरे धीरे नीचे होने लगा है, बैठ जाएगा, यानी कि थोड़ा सा कम हो जाएगा। तो इसे हम किसी भी कड़छी या मथनी से इस तरह अंदर की ओर करते जाएंगे, जिससे साग घोटते हैं ना, जिसे घोटना कहते हैं, मथनी कहते हैं, मैं उससे कर रही हूँ। और फिर धीरे धीरे बाकी बचा साग भी इसमें ऐड करते जाना है और धीरे धीरे प्रेस करते हुए अंदर की ओर करते जाना है। और जब ये थोड़ा नीचे हो जाएगा ना तो कुकर का ढक्कन लगाकर इसे बंद कर देना है और हमें एक सीटी आने का इंतज़ार करना है। थोड़ी देर बाद जब कुकर में एक सीटी आ जाएगी ना, तब गैस की फ्लेम को सिम कर देना है और सिम फ्लेम पर ही इसे 10 से 15 मिनट तक और पकाना है। और जब साग को पकते हुए 10 से 15 मिनट हो जाएं तो गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और कुकर को ऐसे ही रखा रहने देना है जब तक कि इसमें से स्टीम अपने आप रिलीज़ नहीं हो जाती। और थोड़ी देर रखने के बाद जब कुकर की स्टीम निकल जाएगी ना तो कुकर का ढक्कन खोल देंगे और साग को चेक कर लेंगे। देखिए अब साग बहुत ही बढ़िया पक गया है और इसमें पानी भी काफ़ी है, तो हमें शायद ही इसमें और पानी डालने की ज़रूरत पड़े। और अब देखिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ वन फोर्थ कप मक्की का आटा। आटे को पहले छान लेना है और फिर थोड़ा-थोड़ा करके इसमें ऐड करते जाना है। और इस घोटने से इसे घोटते भी जाना है, घोटने से या मथनी से या फिर जिसे पाव भाजी मैश करते हैं ना, उससे भी इसे घोट सकते हैं। थोड़ा-थोड़ा करके मैंने सारा मक्की का आटा इसमें ऐड करके मिक्स कर दिया है। अच्छे से मिक्स करना है, कोई भी लम्स ना रहे इसमें आटे के, बस इसे अच्छी तरह से घोटते जाना है। मक्की का आटा ऐड करने से साग में बढ़िया सी बाइंडिंग आ जाएगी और साग बहुत ही बढ़िया बनेगा। अब देखिए यहाँ पर आटे को मिक्स करने का एक तरीका तो मैंने आपको बताया है और अब आपको दूसरा तरीका भी बताती हूँ। साग में मक्की के आटे को हम हैंड ब्लेंडर से भी मिक्स कर सकते हैं और कभी क्या होता है कि मक्की का आटा ना हो तो हम बेसन भी यूज़ कर सकते हैं। ब्लेंडर को हमें एकदम लगातार नहीं चलाना है, ऑन ऑफ करते हुए चलाना है, नहीं तो क्या होगा साग बहुत ज़्यादा पतला हो जाएगा, ज़्यादा बीट हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको जो तरीका अच्छा लगे उससे आप साग को बीट कर लीजिए। हैंड ब्लेंडर से क्या होता है ना कि ये प्रोसेस थोड़ी जल्दी हो जाती है और घोटने से इस प्रोसेस को करने में थोड़ा सा टाइम लग जाता है। अब देखिए साग में बहुत ही अच्छी बाइंडिंग आ चुकी है।
अब फिर से गैस को ऑन करके इसे थोड़ी देर तक और पकाना है ताकि इसमें जो हमने आटा यूज़ किया है ना वो पक जाए, आटे का कच्चा सा स्वाद ना आए। अब इसे मीडियम फ्लेम पर ढककर पकाना है। अगर ढकेंगे नहीं ना तो साग उछल कर बाहर गिरेगा, इसलिए इसे ढकना बहुत ज़रूरी है। इसे ढककर पकाते हुए पाँच से छः मिनट हो चुके हैं। तो आप देख भी सकते हैं कि ढक्कन पर साग के बहुत सारे छींटे पड़ रहे हैं, तो इसलिए पहले हम गैस की फ्लेम को ऑफ करेंगे और फिर ढक्कन हटाएंगे। और अब देखिए साग पूरी तरह से पक चुका है, बहुत ही बढ़िया मिक्स हो चुका है। इसकी कंसिस्टेंसी देखिए एकदम ठीक है। साग ना तो ज़्यादा गाढ़ा है और ना ही इसकी कंसिस्टेंसी ज़्यादा पतली है। आपने ध्यान दिया होगा कि साग पकने के बाद जब कुकर का ढक्कन खोला था ना, तब साग में काफ़ी पानी था जो मक्की के आटे ने एब्जॉर्ब कर लिया है और हमें एक्स्ट्रा और ज़्यादा पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ी। और अब आप इस साग को इस स्टेज पर ठंडा होने के बाद फ्रिज में स्टोर करके रख लीजिए और एक दिन बाद, दो दिन बाद या जब भी आपका मन करे इसे फ्रिज में से निकालिए, तड़का लगाइए और फिर प्लेन रोटी, मक्की की रोटी या फिर पराठों के साथ इसे खाइए। अब हम साग को लगाएंगे देसी घी का बढ़िया सा तड़का। एक कढ़ाई में तीन से चार टेबलस्पून घी डालकर गर्म कर लेना है और जब घी गर्म हो जाएगा ना तब इसमें ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ खूब सारा लहसुन। एक टेबलस्पून से थोड़ा सा ज़्यादा है लहसुन और घी में पके हुए लहसुन का टेस्ट साग में बहुत ही बढ़िया आता है। जब लहसुन हल्का सा ब्राउन हो जाएगा ना तब इसमें बारीक कटा हुआ एक टीस्पून अदरक भी ऐड कर देंगे। अदरक को भी घी में लहसुन के साथ ही हल्का सा ब्राउन होने तक पका लेना है और फिर इसमें ऐड करेंगे बारीक कटे हुए दो प्याज। प्याज को लहसुन अदरक के साथ मिक्स करके ब्राउन होने तक हमें इसे पका लेना है। साग जो हमने तैयार करके रखा हुआ है ना उसमें हमें एक बार नमक मिर्ची ज़रूर चेक कर लेनी है। अगर तो साग में आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक मिर्ची कम है ना तो यहाँ पर तड़के में प्याज के साथ बारीक काट कर हरी मिर्ची ऐड कर लीजिए। थोड़ी देर तक भूनने के बाद जब प्याज थोड़े से ब्राउन हो जाए ना तब हम इसमें कटा हुआ एक छोटा सा टमाटर ऐड कर देंगे। टमाटर ऑप्शनल है, अगर आपको साग में टमाटर पसंद है तो ऐड कीजिए, नहीं तो केवल प्याज, लहसुन और अदरक का तड़का ही साग में दे दीजिए। टमाटर के साथ ही मैंने इसमें हाफ टी स्पून नमक भी ऐड कर दिया है। आप साग में नमक टेस्ट करके फिर ही तड़के में ऐड कीजिए जितने नमक की ज़रूरत हो। टमाटर को अच्छी तरह से पका लेना है। जब टमाटर अच्छी तरह से पक जाए, तड़के में से घी सेपरेट हो जाए, तब हम इसमें ऐड करेंगे ये पका हुआ साग। तड़के में मैंने केवल नमक ऐड किया है, कोई भी मिर्च मसाले ऐड नहीं किए हैं। साग में सूखे मसालों का नहीं बल्कि लहसुन और अदरक का फ्लेवर ज़्यादा अच्छा लगता है। इससे साग का अपना ऑथेंटिक टेस्ट आता है, जो साग का अपना टेस्ट होता है ना वही वाला। मैं साग बनाने में कभी भी सूखे मसालों का इस्तेमाल नहीं करती हूँ और आप भी इसी तरह से साग बनाकर खाइए, आपको बहुत ही पसंद आएगा। साग तो हमारा बढ़िया पका हुआ है, तो तड़के में मिक्स करने के बाद मैंने इसे एक आध मिनट तक और पका लिया है और साग तड़के के साथ अच्छी तरह से मिक्स भी हो चुका है। तो अब यहाँ पर गैस की फ्लेम को कर देंगे बंद और देखिए क्या बढ़िया साग बना है। इसका टेक्सचर देखिए बहुत ही बढ़िया आया है, इसकी कंसिस्टेंसी भी एकदम परफेक्ट है। अगर आपको यहाँ पर साग गाढ़ा लगे तो गर्म पानी डालकर इसको सेट कर लीजिए और अगर पतला लगे तो थोड़ी देर और पका लीजिए।
तो ये हमारा एकदम हेल्दी और टेस्टी लाजवाब सरसों का साग तैयार है। और अब साग में देंगे बढ़िया सा छोटा सा तड़का, जिससे साग में बढ़िया सा फ्लेवर भी आएगा और साग दिखने में अच्छा भी लगेगा। एक फ्राई पैन में मैंने लिया है एक टेबलस्पून भरकर देसी घी। घी को गर्म करना है। घी गर्म हो जाए तब इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ी सी हींग, थोड़ा सा लंबा पतला कटा हुआ अदरक। अदरक डालने के बाद गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और ऑफ करने के बाद इसमें ऐड करेंगे दो से तीन साबुत लाल मिर्ची और दो से तीन कटी हुई हरी मिर्ची। फ्लेम को ऑफ करने के बाद ही ये मिर्ची ऐड करनी है, वरना गरम-गरम घी में इनका कलर डार्क हो जाएगा और जो दिखने में अच्छा नहीं लगेगा। अब इस तड़के को जल्दी से साग के ऊपर डाल देंगे। मैंने तो इसे अभी कढ़ाई में डाल दिया है, पर आप इसे सर्व करते समय ऊपर से ऐड कीजिए। इससे क्या है कि साग की प्रेजेंटेशन बहुत ही बढ़िया लगती है। तो चलिए अब गर्मा-गर्म साग को करते हैं सर्व। बहुत ही बढ़िया लाजवाब ऑथेंटिक पंजाबी टेस्ट वाले साग को आप मक्की की रोटी, सिंपल रोटी या फिर पराठों के साथ एंजॉय कीजिए। और ऊपर से जाएगा थोड़ा सा मक्खन। सरसों के साग में अगर मक्खन और घी ना हो रहा तो साग का स्वाद अधूरा ही रहता है। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए और अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ रेसिपी को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। Thank you.